नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल पर। मैं प्रोफेसर रंजना श्रीवास्तव समाजशास्त्र का नए टॉपिक के साथ एक बार फिर उपस्थित हुई हूँ। आज का टॉपिक है धर्म। धर्म क्या है, आज धर्म का परिभाषा के बारे में हम चर्चा करेंगे। धर्म का अर्थ क्या है? धर्म का अर्थ कर्तव्य, संस्कारों और गुण से होता है। शाब्दिक दृष्टि से धर्म का अर्थ होता है धृ धारणे, जिसका अर्थ धारण करना होता है, अर्थात धृ धातु जिसका अर्थ धारण करना या सिद्ध करना होता है। किसी वस्तु की अनिवार्य सत्ता को बनाए रखना धर्म का अनिवार्य गुण है, जैसे सूर्य का प्रकाश तथा शर्करा की मिठास। विश्व की सामाजिक स्थिति को निर्धारित करने तथा सामाजिक स्तरीकरण की व्यवस्था का निर्माण करने में और सामाजिक नियंत्रण के एक प्रमुख अभिकरण के रूप में धर्म का सर्वोच्च स्थान है। संकुचित अर्थ में धर्म का अर्थ अंधविश्वास करना, माला जपना, मंदिर जाना, तिलक लगाना आदि क्रियाओं से लगाया जाता है। व्यापक अर्थों में धर्म का तात्पर्य हृदय को पवित्र बनाना, उत्तम चरित्र एवं नैतिकता प्राप्त करना, आध्यात्मिक मूल्यों को स्थापित करना आदि क्रियाएँ आती हैं। धर्म एक मौलिक शक्ति के रूप में जाना जा सकता है, जो भौतिक और आध्यात्मिक व्यवस्था का आधार रूप है और जो उस व्यवस्था को बनाए रखने के लिए आवश्यक है। धर्म की परिभाषा एडवर्ड टायलर के अनुसार धर्म आध्यात्मिक शक्ति का विश्वास है। मैलिनोवस्की के अनुसार धर्म क्रिया की एक विधि है और साथ ही विश्वासों की एक व्यवस्था भी। धर्म एक समाजशास्त्रीय घटना के साथ साथ एक व्यक्तिगत अनुभव भी है। हावल के अनुसार धर्म अलौकिक शक्ति में विश्वास पर आधारित होती है, जिसमें आत्मवाद व मानववाद दोनों सम्मिलित होते हैं। उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि धर्म किसी न किसी प्रकार से अति मानवीय या अलौकिक शक्ति पर विश्वास है, जिसका आधार भय, श्रद्धा, भक्ति और पवित्रता की धारणा है, जिसकी अभिव्यक्ति प्रार्थना, पूजा या आराधना आदि के रूप में की जाती है। यह व्यक्तिगत और सामाजिक जीवन का आधार है। जीवन का शाश्वत सत्य है जो श्रेष्ठ है। हिंदू धर्म में त्याग और भोग भोग का आदेश समन्वय पाया जाता है। व्यक्ति को यहाँ सांसारिक सुखों का उपभोग और जीवन की वास्तविकता से परिचय प्राप्त करते हुए अपने इलाके और परलोक को उत्तम बनाने की ओर अग्रसर किया गया है।
हिंदू धर्म के कर्तव्य की भावना पर ज़ोर दिया गया है। धर्म का वर्गीकरण। धर्म का वर्गीकरण में धर्म को कई भागों में विभाजित किया गया है। वर्ण धर्म, सामाजिक संगठन के आधार पर वर्णों को चार भागों में विभक्त किया गया है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। धार्मिक रूप से इन चारों वर्णों के पृथक पृथक धर्म निर्धारित हैं, जिसके, जिससे प्रत्येक व्यक्ति दूसरे की तुलना में अपने दायित्वों का उचित रूप से निर्वाह कर सके। अर्थात ब्राह्मण का धर्म है पढ़ाना, आत्मनियंत्रण तथा तप का अभ्यास करना तथा यज्ञ कराना, अध्ययन करना, लोगों की रक्षा करना, युद्ध करना आदि क्षत्रियों का धर्म है। आश्रम धर्म, समाज में प्रत्येक व्यक्ति के सभी कर्तव्यों को दूसरे व्यक्ति के प्रति, समाज के प्रति, स्वयं के प्रति पूरा करने के दृष्टिकोण से जीवन को चार भागों में विभाजित किया जाता है। ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम तथा संन्यास आश्रम। प्रत्येक आश्रम में व्यक्ति के कुछ विशेष कर्म निर्धारित हैं, जिन्हें मानसिक, शारीरिक और नैतिक और आध्यात्मिक गुणों का विकास करके अपने अंतिम लक्ष्य मोक्ष की ओर बढ़ता है। वर्णाश्रम वर्णाश्रम धर्म, चारों वर्णों के पृथक पृथक वर्ण धर्म में प्राविधान के साथ ही आश्रम धर्म के पालन का विधान किया गया था। प्रथम तीन के व्यक्तियों द्वारा ही आश्रम धर्म की पालन किया जाता था। शूद्र वर्ण के के लिए आश्रम धर्म नहीं था। गुण धर्म गुण धर्म का संबंध राज्य धर्म से था, जिसका तात्पर्य केवल क्षत्रिय धर्म से नहीं, वरन जो प्रजा की रक्षा करे अर्थात शासनकर्ता के धर्म से है, क्योंकि पूजा समाज तथा धर्म का रक्षक है। इसलिए संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था को संतुलित बनाने के लिए राजा का कर्तव्य दूसरे व्यक्तियों के धर्मों से बहुत भिन्न है, अर्थात राजधर्म भी एक विशेष धर्म है। निमित्त धर्म, वर्ण धर्म और आश्रम धर्म के निमित्त जो विधियाँ हैं उनको नैमित नैमित्तिक धर्म कहते हैं। उनके पालन में जो भी कुछ त्रुटियाँ हो जाती हैं उनको दूर करने के लिए प्रायश्चित विधि भी इसके अंतर्गत आती है। साधारण धर्म, सामान्य धर्म का अर्थ उस धर्म के रूप से है जो सभी के द्वारा अनुसरणीय है। व्यक्ति चाहे किसी भी वर्ण, आयु, लिंग, वर्ण, वर्ग आदि का क्यों न हो, सामान्य धर्म का पालन करना सभी का कर्तव्य है। यह धर्म व्यक्ति विशेष का न होकर समस्त मानव जाति का होता है।
इसके नैतिक नियम समस्त मानव जाति के लिए सामान्य होते हैं। इसी कारण मानव धर्म के नाम से संबोधित किया जाता है। यदि इसका पालन किसी की इच्छा के पूर्ति किया जाए तो इससे लौकिक कल्याण में वृद्धि होगी और निष्कर्म के रूप में, रूप से इसका पालन करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस धर्म का मुख्य उद्देश्य यह है कि मानव में सद्गुणों का विकास करना तथा इस लक्ष्य की प्राप्ति करना कि सर्व, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया। इस प्रकार की सामान्य धर्म का उद्देश्य मनुष्य की इसी श्रेष्ठता को बनाए रखना और उससे समान कल्याण की ओर प्रेरित करना होता है। विशिष्ट धर्म। विशिष्ट धर्म को स्वधर्म भी कहा जाता है क्योंकि यह विशेष व्यक्ति का अपना धर्म है। समय, परिस्थिति और स्थान के अनुसार सभी व्यक्तियों के लिए भिन्न भिन्न कर्तव्यों को पूरा करना आवश्यक होता है। ऐसी स्थिति में सभी व्यक्तियों का धर्म अथवा कर्तव्य एक दूसरे से भिन्न होना आवश्यक है। इसके अतिरिक्त विभिन्न व्यक्तियों के गुण, स्वभाव, व्यवहार, आयु और सामाजिक पद में भी भिन्नता होती है। उदाहरण के लिए ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के धर्म अपने अपने वर्ण के अनुसार होता है। स्त्री और पुरुष का धर्म भी अलग अलग है। गुरु एवं शिष्य का धर्म भी एक दूसरे से भिन्न होता है। सैनिक का धर्म तथा एक राजा का धर्म दूसरा होता है। इस प्रकार समाज में दूसरे व्यक्तियों की तुलना में एक व्यक्ति की जो स्थिति निर्धारित होती है और उसके सामने जिस प्रकार की परिस्थितियाँ होती हैं, उनके अनुसार निर्धारित होने वाले कर्तव्यों को ही विशिष्ट धर्म कहते हैं। इस धर्म की विशेषता यह है कि व्यक्ति का विशेष, विशिष्ट धर्म चाहे वह नीचे स्थिति प्रदान करता हो अथवा रुचि, लेकिन ऐसा विश्वास किया जाता है कि अपने धर्म का पालन करने से ही मोक्ष का अधिकारी होता है। धन्यवाद।